पोको X6 5G का अंबॉक्सिंग वीडियो में वीडियो में ने बता है था भाई HyperOS का अपडेट कर लो इसके बाद में इसके कैमरा रिव्यू करने वालों क्यूंकि इसके कैमरे में कुछ प्रॉब्लम्स थी अपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं तो देखो मैंने इस फोन को तीन साल पुराने Redmi Note 10 Pro से कंपे करके देखा था तो भाई इसकी वीडियो ग्राफिय में इतने जादे क्रेंस और मच्चर दिख रहे थे मुझे लगा भाई इस फोन में इश्यू है और फिट करते HyperOS update का लेकिन जैसे HyperOS update आया ना उसके बाद मैंने वीडियो चेक करें उसके बात मुझे पता चला अभी नहीं आगे बताऊंगा तो पोग एक 6 5G का पूरा कैमरा टेस्ट करने वाले वीडियो टेस्ट करेंगे फोटो टेस्ट करेंगे फ्रंट कैमरा बैक कामरा अल्ट्रा वाइड एंकल कामरा सब कुछ आपको पता चल करता है और टेलिंग काफ़ MOM की अच्छी मिलती है ओवर शार्पनिंग की प्रोबलम मेर ऑवर शार्प निंडेल सा इस पर काफ़ा ऑप क्यूंसके साहिके तो थ्रेयर बहुत नो यह वाले जो सेंपल देख रहोगों वो अल्टा वाइड एंगल कैमरे का है, अल्टा वाइड एंगल कैमरे में यह काफी अच्छी क्वालिटी के आपको फोडो मिलता है, मला कलर्स और डाइनमिक रेंज वगएरा काफी कमाल की मिलती है, मला 0.6 x में अगर आप फोडो आपको शोशल मीडिया पर, इंस्टेग्राम वगएरा पर, या स्टोरी वगएरा डालेंगे, तो काफी बढ़िया फोडो आएगी, लेकिन हाँ आपको हाई रिसॉल्यूशन फोडो नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपको 8 मेगा पिक्सल का इल्टा वाइड एंगल कैमरा मिलता ह यह वालो जो आप सेंपल देख रहो हो ना, मैं आपको जूम की इसकी कैपिबिलिटीज दिखा देता हूँ, यह मैंना 1X में फोडो कैप्चर करा है, जो इसका प्राइमरी सेंसर है, 1X में अगर आप देखेंगे ना, डिटेल्स वगएरा काफी अच्छी मिल रही है, टेक् इसके बाद मैंने यह अगीन सेंपल लिया 4X में, क्योंकि मेंन सेंसर में ही इन्होंने 4X का डारेक्ट जूम बटन दे रखा है, तो 4X में भी काफी अच्छे से टेक्स दिख रहा है, और इसके बाद भाई हमने लिया टारेक्ली 10X में, मैक्जिमम 10X जूम कर सकते हो, तो 10X जूम करने के बाद भी काफी अच्छे मिलती है, और मैं काफी जादा इंप्रेस्ट हूं इसकी जूमिंग कैपेबिलिटी से, सेल्फी के बारे बात करूँ आपको फ्रेंट कैमरा 16 मेगा पिक्सल का मिलता है, और 16 मेगा पिक्सल के सेल्फी काफी किलियर दिखती है, अगेन यहाँ पर भी over sharpening नहीं मिलती है, काफी अच्छी आपको images मिलती है, जूम करके दिखाओं तो थोड़ी कम आपको details मिलती है, लेकिन social media ready है, और आपको ज़्यादा कुछ edit वगेरा का issue नहीं पड़ेगा, और नहीं इसमें over sharpening का issue है, colors वगेरा भी काफी अच्छे से clearly visible है, background जो है, वो भी clearly दिखता है, अगर आप group selfie वगेरा लेंगे ना, तो काफी अच्छी group selfie ले पाओगे, यह sunlight के मैं opposite में लिया है, तो थोड़ा dynamic range है, उसको adjust नहीं कर पाया, HDR वगेरा सही से काम यहाँ पर नहीं करा है, लेकिन background वगेरा देखेंगे, तो आपको थोड़ा clear काफी beautiful images आपको मिलते है, colors वगेरा natural दिखते हैं, लेकिन काफी clearly दिखते है, यहाँ पर यह बाल्टी देखो बाई, कितनी बड़िया लग रही है, वाला यार इतनी बड़िया कहने का मतलब है, कि colors वगेरा detailing वगेरा काफी अच्छी है, तो मेरे साफ से इसको back camera है वो outdoor में क काफी excellent perform करता है, और इसके जो ultra wide angle camera है, उसमें थोड़ी detailing कम मिलती है outdoor में, लेकिन वो भी काफी usable photos capture कर सकता है, और front camera से भी मैं outdoor में काफी जादे impressed हूँ, अब देखो outdoor की video दिखा हूँ ना, तो यहाँ पर starting के कुछ millisecond में frame drop हो गया, तो उसके बाद काफी smooth मुझे video recording मिली थ और front camera में दिखा हूँ, तो front camera से outdoor में direct sunlight में कुछ इस तरह की video quality मिलती है, opposite direction में मैं खड़ा हूँ sunlight की, और इस तरह की quality मिले, जो काफी impressive है, और इसमें मुझे frame drops नहीं मिले, ना ही indoor के अब जो samples दिखाऊँगा, उसमें मुझे frame drops मिले थे, लेकिन एक ही video में मुझे starting में कु 10 watt की उतनी light में selfie काफी अच्छी आई है, तो selfie जो है indoor में काफी अच्छा perform करती है, लेकिन हाँ excellent नहीं बोल सकता है, इस price के साब से काफी अच्छी आपको मिलती है, ये low light में ही मैंने जो normal घर की light होती है, उससे भी मैंने थोड़ी low कर दीती है, और ultra wide angle camera में देखेंगे, त इसी तरह यहाँ पर एक और ultra wide angle camera का sample दिखा हूँ, तो यहाँ पर थोड़ी सी light मिलती है, और थोड़ी light मिलने के बाद इतने zoom तक आपको थोड़ी अच्छी quality मिल जाएगी, इस से जाधा zoom करेंगे तो आपको कुछ दिखाई नहीं देगा, लो light में, indoor में, आपका ultra wide angle camera, social media क जाता हो, तो उसे साफ से काफी अच्छी capture कर सकता है, लेकिन हाँ जाधा zoom करने के साफ से, ultra wide angle camera low light के लिए इसका नहीं बना है, और यह वाला जो ultra wide angle camera का sample देख रहा है, यह थोड़ी अच्छी light में, मैंने capture करा था, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ तक आपको अच्छी quality मि जाती है, लेकिन ऐसा कुछ खास details यह एक्सलेंट perform नहीं करा है, इसके front camera नहीं और यहाँ पर यह अच्छी lightening condition में, मैंने selfie लिए है, front camera साब देख सकते हो, काफी अच्छी details से मिलती है, beard का texture वगरा देख सकते हो, shirt का texture वगरा वो काफी अच्छी से visible है, उसको front camera वो low light में अच्छा perform करता है, और outdoor में एक्सलेंट perform करता है, लेकिन low light में इतनी जादा detail नहीं बहुत सकते हैं, लेकिन फिर भी यह काफी अच्छा perform कर रहा है, surprise के साब से, अब देखो इसको main sensor है, उसके pictures दिखाऊं, अगर आपके lightning condition अच्छी है, तो भाई, काफी clear और crisp images यह capture करता ह काफी अच्छी pictures capture कर सकता, main sensor से, अब देखो मैंने 2x zoom करा, 2x zoom के बाद आप देख सकते हो, text वगेरा कुछ इस तरह से दिखाई देता है, यह मैंने 4x zoom कर दिया, 4x zoom में जो picture capture हुई है, वो कुछ इस तरह से दिखती है, text वगेरा इतना जादा visible नहीं है, जो छोटा वाला ह बड़े text जो है, वो काफी अच्छे से visible है, और यह मैंने 10x में picture capture करी है, 10x में कुछ इस तरह की quality मिलती है, मतला indoor में अगर lightning condition अच्छी हो, तो भी आपका back camera, main camera अच्छा perform करता है, again selfie दिखाऊ हूँ, तो यह भी अच्छी lightning condition में है, यहाँ पर आप देख सकते हो, beard का texture वग यह main sensor से मैंने low light में picture capture करी है, तो यहाँ पर ठीक details मिल जाती है, ठीक नहीं मैं काफी अच्छी details बोलना चाहूँगा, और इसके अलावा यहाँ पर एक और sample दिखाऊ, यह भी low light में हमने main sensor से picture capture करी थी, यहाँ पर आप देख सकते हो, text वगएरा काफी अच्छी से दिख र night mode on करके लिया था, तो यहाँ पर दिखाऊ, तो night mode में ऐसा कुछ difference फिलाल नहीं लगा, शटर स्पीड इसने कुछ जादा नहीं रखी थी, देख फ्रेंट केमरे की video है, और यह जो है हमारी video 1080p में बन रही है, और 60 fps है, तो low light है काफी, नॉर्मल जितनी घर में light होती है, उ और एक बार मैं आपको stabilization दिखा देता हूँ, तो मैं अगर चल रहा हूँ, तो कुछ इस तरह की आपको front camera में stabilization मिलती है, अब यह मैं lights में आ गया हूँ, तो यहाँ पर आपको थोड़ी अच्छी quality मिल रही होगी, यहाँ पर आपको दिखाऊँ तो इस तरह की quality मिल रही है, और यह audio है ना यह भी इसी camera से record हो रही है, कोई में edit नहीं करा है, तो अगर आप अच्छी light में recording करेंगे ना, जैसे कि आप देख सकते हो, इस तरह की studio light की quality में recording करेंगे, तो इस तरह की quality आपको मिलती है, अब मैं वापस आपको stabilization दिखाऊँ ना, stabilization देखो किस तरह की मिलती होगी, और अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ तो यह भाई android जो है, फो competition नहीं कर सकता है, आइफोन का जैसे कि background की आप lights देख रहो, तो यह दोनों चीज मैनेज नहीं कर सकता है, मतलब HDR वगेरा, इसे मैं काफी अच्छे तरीके से काम नहीं करता है, वीडियो या फिर photos वग तो zoom की जो quality है, वो काफी अच्छी है, काफी smoothly zoom होता है, जैसे कि आपको iPhone वगेरा में zooming वगेरा मिलती है, तो यहाँ पर काफी अच्छी smoothness मिल रहे है, और मैं full zoom करके दिखा दूँ, तो आप इसकी quality देख को किस तरह की मिलती है, maximum आपको 6S zoom मिलता है, और देखो बाई, इत stabilization काफी अच्छी मिल रही है, ultra wide में मैं switch नहीं कर सकता हूँ, जैसे कि आपको iPhone वगेरा में switch हो जाता है, वैसी आपको चीज़े इसमें नहीं मिलती है, अब मैं क्या करता हूँ, इसकी fps कम कर देता हूँ, ताकि हमें better quality मिले, अब देखो यह जो video है, 1080 भी 30 fps पर बन रही है, और इस तरह की आपको quality मिलती है, zoom करके दिखा हूँ, तो यहाँ पर काफी low light है, और 6x zoom में वापस से करके दिखा हूँ, तो आप देख सकते हो किस तरह की quality मिलती है, और इधर मैं switch करके दिखा हूँ, तो भी आपको काफी जादा cranes मिल रहा है, तो भाई वही बात है, cranes का आया है, Redmi Note 10 Pro में किस तरह की काफी कमाल की low light में videos बन रही थी, अब देखो इस phone में आपको 4K video recording का भी option मिलता है, 4K 30fps तक video बना सकतो, 60fps का 4K में option नहीं मिलता है, 4K में 6x zoom करके दिखा हूँ, तो आप देख सकते हो किस तरह की quality मिलती है, और अच्छी बात है, 4K में आपको stabilization मिलती है, काफी phone है, जिनमें आपको 4K तो मिल जाता है, 20-25 जार वाले, लेकिन उनमें stabilization नहीं मिलती है, तो आप vlogging वगेरा या कुछ और काम करो बिना tripod गे, तो काफी बेकार, unstable videos बनती है, तो यहाँ पर stabilization दिखा हूँ, तो कुछ इस तरह की मिलती है, मैं वापस से चलके द काफी अच्छी मिलती है, stable video recording मिलती है, अभी जो वीडियो देख रहा हूँ, यह ultra wide angle camera में वीडियो बन रही है, और ultra wide angle camera में आप 1080p, 30fps तक वीडियो बना सकतो, 60fps का option नहीं मिलता है, नहीं 4K का option मिलता है, तो अभी इसकी quality देख सकतो, और stabilization भी देख सकतो, किस तरह की मिलती है, और stabilization काफी अच्छी मिल रही है, और यह जो audio सुन रहो हो ना, यह भी कोई भी edit नहीं है, और original audio है, जो कि directly इस phone से record हो रही है, तो stabilization जो है, वो काफी अच्छी मुझे है, फिलाल लग रही है, और देखो अगर आपकी lights अच्छी है, studio वगेरा में, यह फिर outdoor में shoot करोगे, तो कुछ इस तरह की quality मिलेगी, जो कि मेरे खयाल सा काफी अच्छी है, और मैं इसको zoom करके दिखाऊँ ना, तो यहाँ पर आप ultra wide angle camera में अगर zoom करोगे, तो 2x तक का zoom का option मिलता है, तो यह ultra wide angle को ही zoom करता है, तो इतनी जादा detailing वगेरा तो नहीं मिलेगी, लेकिन अच्छी lightening condition में, आपको ultra wide angle camera में काफी अच्छी quality मिलती है, low light में जाकर दिखाऊँ, तो यह भी आप देख सकतो, low light में कुछ इस तरह की quality मिलती है, और मैंने यार आपको पुरा setup tour ही करा दिया शायद, और मुझे अलग से setup tour ही है, फिर setup की video बनाने की ज़रूत नहीं पड़ेगी, तो काफी साली चीज़ों में camera इसका अच्छा perform करता है, outdoor में अगर आप videos record करतो हो, या फिर front camera हो, back camera हो, ultra wide angle camera हो, वीडियो ग्राफी में कोई दिक्कत नहीं आएगी, और इसके जो photos की quality है, outdoor में वो भी काफी अच्छी आती है, indoor में भी काफी अच्छे photos ये capture कर लेता, front camera भी काफी noise दिखेगी, उस वज़े तक काफी सारे content creators होता है, तो उनके लिए काफी बड़ी ये problem हो सकते है, deal breaking हो सकती है, बागी मुझे नहीं लगता, और updates के बाद ये camera fix हो सकता है, क्योंकि काफी मही ने हो चुक है, इसके बाद इस phone में already MIUI के updates आ चुक है, उसके बाद HyperOS का काफी सारे updates आ चुक है, तो अब तक fix होना होता, तो fix हो गया होता, बागी इन future updates में fix हो जाता है, या पी कुछ और improvements दिखते है, तो मैं काफी सारे videos बनाना है वाल हूँ, Pogo X65G की तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, फिलाल मिलत अगली वीडियो में है, तब तक के लिए, हमाई kkstore.kkv.in पर unboxed और new products काफी crazy loot price पर मिल रहा है, link discussion में बेल जाएगी, इसको मैंने कम पेंगर, इसको मैंने कम,